हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग विलोम शब्द यानी कि जो सामान्य हिंदी में समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी में हिंदी से कुल साठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि छः टॉपिक से साठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें दस दस क्वेश्चन जो है हर एक टॉपिक से पूछा जाता है। तो टॉपिक कौन कौन से हैं, उसमें विलोम शब्द है, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तत्सम तद्भव, विशेषण और विशेष है और पर्यायवाची शब्द है। तो इन छः टॉपिक से मिला करके साठ साठ क्वेश्चन जो है प्रीलिम्स में पूछा जाता है। एक सौ चालीस क्वेश्चन जीएस का होता है और साठ क्वेश्चन जो है हिंदी का, तो टोटल दो सौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग हिंदी वाले सेक्शन में देखेंगे विलोम शब्द को। बस आप जो है जो ये आपका नोट्स है, इसी नोट्स से जो है आपको दस क्वेश्चन पूरे के पूरे जो है मिल जाएंगे। इसे एक बार आप लोग देख लीजिएगा और बार बार इसे जो है आप या तो इसका प्रिंट आउट लेके जो है पढ़ सकते हैं और इसे रिपीट जो है करते रहिएगा। तो बस इसी वीडियो से जो है आपका दस क्वेश्चन जो विलोम शब्द का है वो कवर हो जाएगा। तो आइए जो है शुरू करते हैं। वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो आइए देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विलोम शब्द है जो दस क्वेश्चन आते हैं विलोम शब्द से। तो सबसे पहला यहाँ पे आप देख सकते हैं आभ्यंतर। आभ्यंतर का विलोम क्या होता है? बाह्य होता है। आभ्यंतर का विलोम क्या हो जाएगा? बाह्य होगा। निषिद्ध का विलोम हो जाएगा विहित, शुष्क का हो जाएगा आर्द्र, स्थूल का हो जाएगा सूक्ष्म, पृथक का हो जाएगा संयुक्त, उपयोग का अनुपयोग और निरुपयोग दोनों होता है। तो उपयोग का यदि पूछा जाए विलोम, अनुपयोग और निरुपयोग दोनों होगा। उद्यमी का जो विलोम होगा वो जाएगा आपका निरुद्यम। फिर आपका अल्पज्ञ का हो जाएगा बहुज्ञ, निरपेक्ष का होगा सापेक्ष, मौलिक का अमौलिक होगा, प्राची का हो जाएगा यहाँ पे प्रतीची, प्राची का विलोम क्या हो जाएगा? प्रतीची होगा। जारज का विलोम होता है औरस, अनुग्रह का विलोम हो जाएगा विग्रह, अपकर्ष का विलोम होगा उत्कर्ष, आवाहन का विलोम हो जाएगा विसर्जन, आवाहन का विसर्जन हो जाएगा। इप्सित का विलोम होगा अनिप्सित, हया का विलोम हो जाएगा बेहया, अघी का विलोम हो जाएगा नीरग और बर्बर का विलोम हो जाएगा सभ्य, शानदार का विलोम हो जाएगा शर्मनाक, मौन का विलोम हो जाएगा मुखर। आप देखेंगे तो जो भी क्वेश्चन जो है आपका विलोम शब्द का है वो लगभग क्वेश्चन जो है आपको RO/ARO या अन्य परीक्षाओं में जो है आप देखेंगे यहाँ से ज़रूर पूछा हुआ होगा। तो ये बहुत सारे महत्वपूर्ण जो है सभी क्वेश्चन जो है आपको कई सारे किताब से जो है छांट करके इसमें लिखा गया है। मौन का विलोम क्या हो जाएगा? मुखर हो गया। सत्कार का हो गया तिरस्कार, अमित का विलोम हो जाएगा परिमित।
आगे देखते हैं, असूया का विलोम क्या होगा? अनसूया हो जाएगा। प्रमुख का हो जाएगा सामान्य, आस्था का हो जाएगा अनास्था, आग्रह का विलोम हो जाएगा दुराग्रह, समास का होगा विग्रह, अधिष्ठित का विलोम हो जाएगा अनधिष्ठित, अमीय का विलोम क्या हो जाएगा? तो हलाहल होगा। फिर है आकीर्ण का विलोम क्या हो जाएगा? विकीर्ण हो जाएगा। आदृत का होगा निरादृत, आदृत का विलोम निरादृत हो जाएगा। स्तब्ध का विलोम हो जाएगा अस्तब्ध, उत्तरायण का विलोम होगा दक्षिणायन, विस्थापन का विलोम हो जाएगा संस्थापन, ईशान का हो जाएगा नैऋत्य, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये, ध्यान दीजिएगा, ईशान का नैऋत्य होगा। ऋजु का वक्र कई बार पूछा गया, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। ऋजु का विलोम क्या होगा? वक्र होगा। स्वाधीनता का पराधीनता, विपत्ति का संपत्ति, स्वतंत्रता का परतंत्रता हो जाएगा। आवर्तक का विलोम होगा अनावर्तक, महत्वपूर्ण है, आवर्तक का विलोम अनावर्तक हो गया। अनुरूप का होगा प्रतिरूप, तृष्णा का विलोम हो जाएगा वितृष्णा, दीर्घायु का विलोम हो जाएगा अल्पायु, गगनचुंबी का होगा तलस्पर्शी, अनृत का हो जाएगा रित और अनंत का विलोम होगा अंत। अगला पेज है आपका विराग, तो विराग का विलोम हो जाएगा अनुराग, सरस का नीरस हो जाएगा, अर्वाचीन का होगा प्राचीन, प्रतिकूल का हो जाएगा अनुकूल, आविर्भूत का तिरोभूत होगा विलोम, अग्रज का विलोम हो जाएगा अनुज। उसी तरह सृष्टि का विलोम क्या हो जाएगा आपका? प्रलय होगा। व्यष्टि का विलोम हो जाएगा समष्टि, साहचर्य का होगा अलगाव, विराट का हो जाएगा क्षुद्र और अस्पृश्य का हो जाएगा अस्पृश्य, अमर का हो जाएगा मृत्य, उक्त का हो जाएगा अनुक्त, फिर है आपका उपयुक्त का अनुपयुक्त होगा विलोम, अंतर्मुखी का विलोम क्या होगा? बहिर्मुखी, मूक का विलोम हो विलोम हो जाएगा वाचाल, राजा का विलोम हो जाएगा रंक, आकाश का विलोम होगा पाताल, सगुण का विलोम हो जाएगा निर्गुण, अपशकुन का विलोम क्या होगा? तो शकुन होगा, आवेशित का हो जाएगा अनावेशित, अर्जन का हो जाएगा व्ययन और कथित का विलोम होगा अकथित, प्रच्छन्न का होगा प्रतिपन्न, गौण का विलोम क्या हो जाएगा? तो प्रमुख होगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट जो है आपका पाश्चात्य, पाश्चात्य का विलोम आपका पौरुषत्य और पौर्वात्य दोनों होता है, तो जो भी ऑप्शन में रहे आप सही करेंगे। पाश्चात्य का विलोम हो गया पौरुषत्य और पौर्वात्य हो गया। अश्लील का विलोम होगा श्लील, अल्पभाषी का बहुभाषी हो गया, मृदुभाषी का कटुभाषी हो गया, सुसुप्ति का विलोम हो जाएगा जागृति।
शयन का विलोम हो जाएगा जागरण, आगामी का विलोम होगा प्रगामी, परकीय का विलोम हो जाएगा स्वकीय, आवरण का विलोम हो जाएगा अनावरण, आरोहण का विलोम हो जाएगा अवरोहण, सकर्मक का विलोम होगा अकर्मक, मान का विलोम हो जाएगा अपमान, घात का विलोम हो जाएगा प्रतिघात, वैतनिक का विलोम होगा अवैतनिक, अपसरण, अपसरण का विलोम होगा अभिसरण, और बाह्य का विलोम क्या होगा? आभ्यंतर हो जाएगा। धृष्ट का विलोम होगा विनीत, परोक्ष का विलोम होगा प्रत्यक्ष, महत्वपूर्ण है, परोक्ष का विलोम क्या होगा? प्रत्यक्ष होगा। मुखर का हो जाएगा मौन, उपार्जित का हो जाएगा अनुपार्जित। उसी तरह तिरस्कार का विलोम क्या हो जाएगा आपका? सत्कार होगा। शर्मनाक का विलोम हो जाएगा सम्मानपूर्ण, लुभावना का विलोम हो जाएगा घिनौना, तामसिक का विलोम होगा सात्विक, ये भी महत्वपूर्ण है। और यथार्थ का विलोम क्या हो जाएगा तो कृत्रिम होगा। आगे अब देखते हैं तीसरा पेज जो है सृजन, तो सृजन सॉरी सृजन का विलोम क्या होगा? संहार होगा। अध्यवसाय का अनध्यवसाय, बर्बर का विलोम होगा सभ्य। एकाध कहीं आपको जो है रिपीट हो जाएगा, बस एकाध क्वेश्चन जो है रिपीट केवल आपको देखने को मिलेगा, बाकी सभी जो है नए ही क्वेश्चन होंगे। ध्वंस का क्या हो जाएगा? निर्माण होगा। नूतन का पुरातन होगा, तरुण का होगा वृद्ध। उसी तरह ह्रस्व का हो जाएगा विलोम दीर्घ, संपन्न का होगा विपन्न, उपेक्षा का अपेक्षा हो जाएगा। आवृत का विलोम अनावृत होगा, उपचय का अपचय होगा, जागृत का सुप्त होगा, भ्रांत का निर्भ्रांत होगा, और अथ का विलोम हो जाएगा इति, ये भी कई बार पूछा गया है। अथ का विलोम क्या होगा? इति होगा। अभिज्ञ का अज्ञ होगा, महत्वपूर्ण है, ध्यान दीजिएगा ये भी। अभिज्ञ का विलोम अज्ञ हो जाएगा, अनभिज्ञ का अभिज्ञ होगा, दोनों महत्वपूर्ण है। विज्ञ का अज्ञ होगा, विज्ञ का विलोम क्या होगा? अज्ञ होगा। उस तरह सौम्य का विलोम क्या हो जाएगा? उग्र होगा। कृतज्ञ का कृतघ्न होगा, ये भी महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया है। कृतज्ञ का विलोम कृतघ्न होगा। संकीर्ण का विलोम क्या हो जाएगा? विस्तीर्ण। अनुरक्ति का विरक्ति होगा, अनुराग का विलोम विराग हो जाएगा, अनुरक्त का विरक्त होगा। उसी तरह सापेक्ष का विलोम विलोम पूछा जाए निरपेक्ष हो जाएगा। अगला देखते हैं और यहाँ पे उन्नत, तो उन्नत का विलोम पूछा जाए तो अवनत होगा। साधु का विलोम असाधु होगा, पुष्ट का क्षीण हो जाएगा विलोम, संयोग का वियोग होगा, आकलन का विकलन हो जाएगा। स्वल्पायु का हो जाएगा विलोम चिरायु, आहार का निराहार, आहार का विलोम निराहार, आमिष या सामिष महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया। आमिष रहे या फिर सामिष, दोनों का विलोम क्या होगा? निरामिष होगा। ईहा का विलोम हो जाएगा अनीहा, उस तरह अस्पृह का विलोम हो जाएगा निष्पृह, निंद का विलोम हो जाएगा वंध, स्वजाति का विलोम हो जाएगा विजाति, उन्मूलन का विलोम होगा रोपण, महत्वपूर्ण है उन्मूलन देखिए दो चीज़ है, उन एक है उन्मूलन और यहाँ पे नीचे भी आपको एक देखने को मिलेगा उन्मीलन, तो दोनों का अलग अलग होता है, बस मात्रा का फर्क है। उन्मूलन का विलोम रोपण होगा, उन्मेष का विलोम हो जाएगा निमेष, प्रस्फुटन का विलोम हो जाएगा संकुचन, अवमूल्यन का विलोम होगा अधिमूल्यन और उन्मीलन। यहाँ पे देखिएगा वहाँ पे उन्मूलन था जिसका विलोम रोपण था और यहाँ पे उन्मीलन है जिसका विलोम होगा निमीलन, तो दोनों ही महत्वपूर्ण है। अमित का विलोम क्या हो जाएगा? परिमित होगा। श्री गणेश का इति श्री हो जाएगा, महत्वपूर्ण है, ये भी कई बार पूछा गया है। अथ का विलोम होगा इति, सूत्रपात का विलोम हो जाएगा उपसंहार, अठाना का विलोम हो जाएगा पुगाना, अधिकृत का अनधिकृत होगा, अधिकार का विलोम हो जाएगा अनधिकार। अगला पेज है ये आपका सधिकार। सधिकार का विलोम क्या हो जाएगा? निरधिकार। और अनुलोम का विलोम होगा प्रतिलोम, प्रयास का विप्रयास, आरोह का अवरोह, परिश्रम का विश्राम। अलभ्य का विलोम हो जाएगा लभ्य, दुर्गम का सुगम होगा, प्रकट का अंतर्धान होगा, गौरव का विलोम लाघव हो जाएगा, गमन का विलोम होगा आगमन, नूतन का विलोम हो जाएगा पुरातन, और प्राचीन का विलोम क्या होगा? अर्वाचीन होगा, पुरातन का विलोम होगा अधुनातन, आद्य का विलोम हो जाएगा सद्य, कालातीत का विलोम क्या होगा? अनतीत होगा, निर्भीक का साहसी या साहसिक, निंदा का विलोम हो जाएगा स्तुति, मौन का विलोम मुखर और मुखरता दोनों होगा, मधुर का कटु होगा, निर्दय का सदय होगा, तिमिर का हो जाएगा आलोक, तीक्ष्ण का हो जाएगा मंद, उदात्त का हो जाएगा अनुदात्त और उदार का विलोम हो जाएगा अनुदार। और अगला देखते हैं, सजल का विलोम हो जाएगा यहाँ पे निर्जल, सामान्य का हो जाएगा विशिष्ट, सर्वज्ञ का विलोम ध्यान दीजिएगा महत्वपूर्ण है, सर्वज्ञ का विलोम होगा अज्ञ या फिर अज्ञानी, परमार्थ का विलोम हो जाएगा स्वार्थ, प्रसारण का संकुचन हो जाएगा, प्रवेश का विलोम हो जाएगा निकास, पुरस्कार का विलोम हो जाएगा तिरस्कार, उत्कर्ष का विलोम होगा अपकर्ष, विधवा का विलोम हो जाएगा सधवा, कपटी का विलोम होगा निष्कपटी, मुख्य का हो जाएगा गौड़, अवर का प्रवर, दीर्घ का विलोम होगा लघु या ह्रस्व, दोनों होगा। लघु दीर्घ का विलोम पूछे तो लघु या ह्रस्व दोनों होगा। नख का विलोम होगा सिख, विस्तीर्ण का विलोम हो जाएगा संकीर्ण, सुशील का विलोम हो जाएगा दुश्लील और कुख्यात का विलोम होगा विख्यात, प्रवृत्ति का विलोम हो जाएगा निवृत्ति, सुलभ का विलोम होगा दुर्लभ, अक्षर का विलोम होगा क्षर, पंडित का विलोम होगा मूर्ख और कुसुम का विलोम हो जाएगा वज्र, वीर का विलोम होगा कायर, रथी का विलोम हो जाएगा वीरथी।
और अगला है आपका नेक्स्ट पेज है, खंडन का विलोम हो जाएगा मंडन, खंडन का मंडन हो गया, विरोध का समर्थन हो गया, अभिमानी का निरभिमानी हो गया, मानवता का दानवता हो गया, अर्पित का गृहीत हो गया, और उन्मुख का विलोम होगा विमुख, उपचार का अनुपचार हो गया, कृत्रिम का विलोम क्या हो जाएगा प्राकृतिक या स्वाभाविक, कहीं कहीं पे मिलेगा आपको, तो दोनों होता है कृत्रिम का। और स्वाभाविक का हो जाएगा अस्वाभाविक, भूगोल का खगोल होगा, विधि का निषेध होगा, चुस्त का हो जाएगा ढीला, सुमति का विलोम होगा कुमति, ह्रास का हो जाएगा वृद्धि, अभिशाप का विलोम होगा वरदान, दंड का विलोम हो जाएगा पुरस्कार, उपादेय का विलोम होगा अनुपादेय, स्थिर का अस्थिर होगा, विभव का विलोम होगा पराभव, और ग्रस्त का हो जाएगा मुक्त, लुप्त का विलोम होगा व्यक्त, महात्मा का विलोम हो जाएगा दुरात्मा, आत्मा का हो जाएगा परमात्मा, सघनता का विलोम हो जाएगा विरलता। और अगला है स्मरण, स्मरण का विलोम होगा विस्मरण, सूक्ष्म का हो जाएगा स्थूल, ये भी कई बार पूछा गया है। आगामी का विलोम होगा विगत, प्रधान का हो जाएगा गौण, अंतर्द्वंद्व का विलोम होगा बहिर्द्वंद्व, द्वंद्व का निर्द्वंद्व, और आविर्भाव का तिरोभाव, ये भी महत्वपूर्ण है। आध्यात्मिक का सांसारिक, समष्टि का व्यष्टि, अपव्यय का मितव्यय। अल्पज्ञ का विलोम क्या हो जाएगा बहुज्ञ होगा, अल्पज्ञ बहुज्ञ, उत्कृष्ट निकृष्ट, उद्धत का विलोम हो जाएगा विनत, महत्वपूर्ण है ये भी। कृष का हो जाएगा पुष्ट, कई बार पूछा गया ये भी। कृष का विलोम क्या होगा पुष्ट होगा। तटस्थ का विलोम हो जाएगा आसक्त, धृष्ट का विलोम हो जाएगा विनम्र, भाव का अभाव होगा, अतिवृष्टि का अनावृष्टि, ये भी पूछा गया है। अवनी का विलोम होगा अंबर, आलोक का हो जाएगा तिमिर, उदयाचल का विलोम होगा अस्ताचल, और ग्राह्य का विलोम हो जाएगा त्याज्य, गुरु का विलोम होगा लघु, आवर्तक का विवर्तक और अनावर्तक दोनों होगा। आवर्तक का विलोम पूछा जाए तो विवर्तक और अनावर्तक दोनों होगा। स्वार्थ का विलोम हो जाएगा परमार्थ। और अगला पेज है यह निंद, निंद का विलोम होगा वंध। आपको बता दें यदि आप इसका Pdf जो है डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन करके इसका Pdf जो है डाउनलोड करा के उसका प्रिंट आउट जो है आप निकाल सकते हैं और उसे बार बार जो है आप रि-, रिवीजन करते रहिएगा। तो यहाँ से जितने भी क्वेश्चन हैं आपके 10 क्वेश्चन तो आपका श्योर है कि यहीं से आपको जो है पूरा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका अर्वाचीन। अर्वाचीन का विलोम होगा प्राचीन, पोषक का हो जाएगा शोषक, परास्त का हो जाएगा विजयी, और स्वागत का हो जाएगा तिरस्कार, सदाचार का हो जाएगा कदाचार, अनाहूत का विलोम क्या होगा आहूत होगा, अवर का विलोम हो जाएगा प्रवर, अकाल का सुकाल होगा, एकाग्र का चंचल होगा, कल्पित का यथार्थ हो जाएगा, उर्वर का विलोम हो जाएगा अनुर्वर और ऊसर या बंजर। यहाँ पे तीन है उर्वर का विलोम, अनुर्वर है, ऊसर है, बंजर है, तीनों जो है यहाँ पे सही है। आरोह का अवरोह हो जाएगा, घात का प्रतिघात होगा, आघात का भी प्रतिघात होगा, संगठन का विघटन होगा, सत्याग्रह का दुराग्रह होगा, संकल्प का विलोम हो जाएगा विकल्प, सहयोगी का प्रतियोगी, दृश्य का अदृश्य, क्षणिक का विलोम होगा शाश्वत, असीम का ससीम, अनुग्रह का विलोम होगा विग्रह, निद्रा का अनिद्रा हो जाएगा। आगे देखते हैं और यहाँ पे तेजस्वी, तेजस्वी का विलोम होगा निस्तेज, ज्येष्ठ का हो जाएगा कनिष्ठ, शुष्क का आर्द्र, आर्द्र का अनार्द्र, श्रोता का विलोम हो जाएगा वक्ता, उत्थान का विलोम पतन होगा, मानवीय का अमानवीय, चेतन का हो जाएगा अचेतन, आकर्षण का विलोम होगा विकर्षण, उपमान का उपमेय होगा, अनुनासिक का विलोम हो जाएगा निरनुनासिक, उपमेय का अनुपमेय हो गया, वादी का विलोम प्रतिवादी, अधम का उत्तम हो जाएगा विलोम, कीर्ति का विलोम होगा अपकीर्ति, तुच्छ का महान हो गया, नश्वर का हो गया शाश्वत, चिरंतन का हो गया नश्वर, निर्मल का विलोम मलिन होगा, कृपा का हो जाएगा कोप, मृषीण का विलोम क्या हो जाएगा तो रुक्ष होगा, अति का विलोम अल्प होगा, ग्रहण का अर्पण होगा, जटिल का विलोम क्या हो जाएगा तो सरल होगा। अगला है यश का विलोम होगा अपयश, संश्लेषण का विश्लेषण, नैसर्गिक का कृत्रिम, स्वर्गीय का नारकीय होगा, तमस का विलोम होगा ज्योतिर्मय, अनिवार्य का ऐच्छिक हो गया, अमावस्या का पूर्णिमा होगा, अंतरंग का विलोम हो जाएगा बहिरंग, छली का निश्चल होगा, भोगी का योगी हो जाएगा विलोम, ऐश्वर्य का विलोम हो जाएगा अनैश्वर्य, भौतिक का आध्यात्मिक, जागृति का विलोम होगा सुसुप्ति, राग का विलोम हो जाएगा द्वेष, करुण का हो जाएगा निष्ठुर, निष्काम का हो जाएगा सकाम। उसी तरह उत्तम का विलोम क्या होगा अधम होगा, विवेकी का अविवेकी, कर्मण्य का विलोम होगा अकर्मण्य, गणतंत्र का विलोम हो जाएगा राजतंत्र, उपकार का विलोम होगा अपकार, आस्तिक का नास्तिक, धवल का मलिन होगा, जंगम का विलोम हो जाएगा अस्थावर। और ये आपका अंतिम पेज है। नेक्स्ट देखते हैं कि अधोगामी, अधोगामी का विलोम हो जाएगा ऊर्ध्वगामी, आदान का प्रदान, उत्तीर्ण का अनुत्तीर्ण, उदय का अस्त, अमृत का विष, इहलोक का विलोम हो जाएगा परलोक, कठोर का विलोम होगा कोमल, न्यून का विलोम होगा अधिक, प्रस्थान का हो जाएगा आगमन, स्पष्ट का हो जाएगा अस्पष्ट, श्याम का हो जाएगा श्वेत, अघोष का विलोम होगा सघोष या घोष। तो अघोष का कोई भी दिया रहे, सघोष दिया रहे या घोष, दोनों सही है। असूया, असूया का विलोम हो जाएगा अनसूया, अवशेष का विलोम, विलोम शब्द होगा निःशेष, आनंद का विलोम हो जाएगा विषाद या शोक, आज्ञा का विलोम होगा अवज्ञा, बर्बर का सभ्य होगा, दीवा का विलोम हो जाएगा रात्रि, भीषण का हो जाएगा सौम्य, पौरुषेय का विलोम हो जाएगा स्त्रैण। तो ये जो है आपका विलोम शब्द है। आपको इतने जो विलोम शब्द जो है कराए गए हैं, इतने यदि आप जो है कम्प्लीट कर लेते हैं, बार बार इसे आप रिवीजन करते रहेंगे तो 10 प्रश्न आपको यहीं से पूरा का पूरा जो है सही हो जाएगा। बाकी जो है कुछ अलग से पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं होगी। ये जितने भी क्वेश्चन हैं आपको कई सारे बुक से जो है छांट करके और इसमें प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चन को भी जो है इसमें शामिल किया गया है। तो यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा। इसका Pdf आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप Pdf इसका डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।